Hello friends, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Modal Auxiliary verb से रिलेटेड practice set लिया है। इस practice set में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिन मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी Videos की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा। तो इस मेंबरशिप सेक्शन में आपको सभी Videos की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। और पीडीएफ फाइल के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट में आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और लास्ट में जो क्वेश्चन मैं पूछता हूं उसका भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो चलिए इस practice set को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट की चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आप सभी लोग जो है मेरे साथ साथ लाइव चैट में भी आंसर देते रहिए, मैं सभी के कमेंट जो है रीड कर रहा हूं। तो चलिए इस practice set को शुरू करते हैं।
सबसे पहला question, question number one, blank I go now question mark. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में आपको परमिशन देनी हो या फिर परमिशन आपको किसी से लेनी हो तो उस सेंस में आप हमेशा जो है मे का यूज़ करेंगे। मैंने आपको क्या बताया है, जब भी सेंटेंस में जो है अनुमति मतलब कि परमिशन मांगने के सेंस में यूज़ किया गया हो या परमिशन देने के सेंस में यूज़ किया गया हो तो आपको उस सेंस में हमेशा जो है मे का यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसका जो है मे करेक्ट हो जाएगा। अनुमति मतलब कि परमिशन मांगने एवं अनुमति देने के लिए आप हमेशा मे का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मे करेक्ट हो जाएगा। May I go now question mark, तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number two, blank I borrow two books from the library. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है वो परमिशन ले रहा है, तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। परमिशन लेने या फिर परमिशन देने के सेंस में आप हमेशा मे का यूज़ करेंगे। अगला question, question number third, you blank borrow one book at a time. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। ऊपर वाले में वो परमिशन ले रहा था, यहाँ पे भी जो है परमिशन ले रहा है और यहाँ पे जो है परमिशन दे रहा है। तो परमिशन लेने के सेंस में या फिर देने के सेंस में आप हमेशा मे का यूज़ करेंगे। You may borrow one book at a time. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का वो जवाब दे रहा है, तो यहाँ पे जो है मे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number four, blank I come in question mark. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे भी वो परमिशन ले रहा है, परमिशन लेने के सेंस में या फिर परमिशन देने के सेंस में आप हमेशा मे का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे may I come in question mark, तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number five, blank I have the salt please question mark. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जब भी सेंटेंस में इनफॉर्मल रिक्वेस्ट के सेंस में बात की गई हो तो आपको हमेशा जो है क्या यूज़ करना है, हमेशा आपको जो है मे यूज़ करना है। यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक हुई है तो यहाँ पे जो लिखा है माई, माई की जगह आप मे कर दीजिए तो ये सही हो जाएगा। बाकी मैं इसकी पीडीएफ में सुधार दूंगा, बाकी आप लोग चिंता मत करिए, मैं पीडीएफ जब दूंगा आपको तो इसमें जो है सुधार के दूंगा। तो यहाँ पे जो है माई की जगह आप मे कर दीजिए, सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा और इसका मे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जब भी इनफॉर्मल रिक्वेस्ट के सेंस में बात किया गया हो सेंटेंस में तो आपको हमेशा मे यूज़ करना है। तो may I have the salt please question mark, तो ये करेक्ट हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा, माई की जगह आप लोग मे कर दीजिए, यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक है। अगला question, question number six, blank I borrow your pen question mark. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। अभी मैंने आपको बताया है जब भी सेंटेंस में इनफॉर्मल रिक्वेस्ट का सेंस हो तो आपको हमेशा जो है मे यूज़ करना है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो है टाइपिंग मिस्टेक है, आप लोग यहाँ पे जो है मे कर दीजिए और यहाँ पे राइट ऑप्शन में जो है मे हो जाएगा। तो may I borrow your pen question mark, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा। आप लोग इसको सुधार लीजिए, बाकी मैं पीडीएफ में सुधार दूंगा। अगला question, question number seven, the sky is cloudy it blank rain today. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। मैं आपको जो है मे का यूज़ जो है दो बता चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको बताया है जब अनुमति मतलब कि परमिशन मांगनी हो या फिर परमिशन देनी हो तो उस सेंस में आप जो है मे का यूज़ करते हैं। जब भी सेंटेंस में इनफॉर्मल रिक्वेस्ट के बारे में बात की गई हो तब भी आप जो है मे का यूज़ करेंगे। अब मैं तीसरा रूल मे के रिगार्डिंग बता रहा हूँ। मे का यूज़ जो है किसी घटना के घटित होने की जो है ज़्यादा संभावना हो, मोर पॉसिबिलिटी हो, तो उस सेंस में भी जो है आप मे का यूज़ करेंगे। मैंने आपको क्या बताया है, किसी घटना के घटित होने की जो है ज़्यादा संभावना हो, मोर पॉसिबिलिटी हो, तो आप जो है मे का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सेंटेंस में क्या कह रहा है, the sky is cloudy it blank rain today, मतलब जो है आसमान में बादल छाए हुए हैं तो आज बारिश हो सकती है। जब बादल छाए हुए हैं तो पॉसिबिलिटी जो है मोर पॉसिबिलिटी है, मतलब कि ज़्यादा संभावना है कि बारिश होगी। तो ज़्यादा संभावना के लिए मैंने आपको क्या बताया है कि यहाँ पे मे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए कम संभावना हो, मतलब कि यहाँ पे बारिश ये, ये चीज़ ना दी होती यहाँ पे, तो आप हमेशा याद रखिएगा जब पॉसिबिलिटी ना के बराबर हो तो आप उस सेंस में जो है आप माइट यूज़ करेंगे। मैंने आपको क्या बताया है, जब पॉसिबिलिटी ना के बराबर हो, मतलब कि कम पॉसिबिलिटी हो, ना के बराबर हो, तो आपको माइट यूज़ करना है। और जब संभावना ज़्यादा हो किसी भी घटना के घटित होने की, तो आपको जो है मे यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number eight, he blank win the first prize. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे सेंटेंस में बात क्या कही गई है कि वह प्रथम पुरस्कार जीत सकता है। तो यहाँ पे ये कहीं नहीं कहा गया है कि वो बहुत अच्छा पढ़ता है या फिर बहुत अच्छा वो खेलता है जिससे कि वो हकदार हो फर्स्ट प्राइज़ जीतने का।
तो यहाँ पे ऐसी कोई बात नहीं की गई है जैसे ऊपर वाले सेंटेंस में बात की गई थी कि आज बादल, बादल जो है छाए हुए हैं, इस वजह से संभावना ज़्यादा है कि बारिश होगी। तो यहाँ पे मैंने जो है ज़्यादा संभावना के लिए यहाँ पे मे यूज़ किया था। अब जब फर्स्ट प्राइज़ जीतने की बात कही गई है कि वह प्रथम पुरस्कार जीत सकता है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो है ना के बराबर है, क्योंकि फर्स्ट प्राइज़ जीतना कोई आसान बात नहीं है। तो यहाँ पे जो है माइट यूज़ करेंगे क्योंकि पॉसिबिलिटी ना के बराबर है, मतलब कि कम पॉसिबिलिटी है। तो कम पॉसिबिलिटी के लिए आप हमेशा यूज़ करते हैं माइट। तो यहाँ पे इसका माइट करेक्ट हो जाएगा। कम पॉसिबिलिटी के लिए माइट यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा संभावना के लिए मे का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे माइट करेक्ट हो जाएगा। He might win the first prize, option might correct हो जाएगा। अगला question, question number 9, he has purchased 100 tickets of lottery, he blank win a prize. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। मे करेक्ट क्यों होगा? यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, उसने लॉटरी के जो है 100 टिकट खरीदे हैं, वो जो है पुरस्कार जीत सकता है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो है ना के बराबर नहीं है, यहाँ पॉसिबिलिटी जो है बहुत ज़्यादा है। उसने 100 टिकट्स लिए हैं लॉटरी के, तो उसमें हो सकता है कि वो पुरस्कार जीत सकता है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो है ज़्यादा है, इस वजह से यहाँ पे जो है मे करेक्ट हो जाएगा। अगर यहाँ पे जो है 100 टिकट्स की जगह 1 टिकट होती तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो है ना के बराबर होती, तो उस सेंस में जो है आप माइट यूज़ करते। लेकिन उसने जो है 100 टिकट्स खरीदी हैं तो उसमें चांस बन सकता है, मतलब चांस ज़्यादा है कि उसकी लॉटरी लग जाए। तो यहाँ पे मे का यूज़ करेंगे क्योंकि पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। पॉसिबिलिटी ज़्यादा के लिए मैंने आपको क्या बताया कि मे का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे मे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 10, blank God bless you. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। अभी तक मैंने जो है मे के आपको जो है 3 रूल बता चुका हूँ। जब भी सेंटेंस में आपको अनुमति मतलब कि परमिशन देना हो या फिर परमिशन लेना हो तो उस सेंस में आप मे का यूज़ करते हैं। इनफॉर्मल रिक्वेस्ट के सेंस में भी आप जो है मे का यूज़ करते हैं, और जो है मोर पॉसिबिलिटी के लिए आप हमेशा जो है मे का यूज़ करते हैं, और लेस पॉसिबिलिटी के लिए आप हमेशा जो है किसका यूज़ करते हैं, तो माइट का यूज़ करते हैं। मे का यूज़ मैंने आपको क्या बताया, मोर पॉसिबिलिटी के लिए भी जो है मे का यूज़ करते हैं। तो मे के यूज़ में आपको 3 बता चुका हूँ, अब मैं चौथा आपको बताने जा रहा हूँ। जब भी सेंटेंस में आपको गुड विशेस या फिर डिज़ायर के बारे में बात की गई हो तो आपको यहाँ पे हमेशा याद रखना है मे का यूज़ करना है। तो यहाँ पे गॉड ब्लेस you, तो यहाँ पे जो है गुड विशेस के बारे में बात हो रही है, तो गुड विशेस के लिए आप हमेशा जो है मे का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मे करेक्ट हो जाएगा, मे गॉड ब्लेस you, तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला question, question number 11, blank you live long. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा कि आप दीर्घायु हो, मतलब कि आपकी उम्र जो है बहुत ज़्यादा हो। तो यहाँ पे इस सेंस में भी आप जो है मे का यूज़ करेंगे। मैंने आपको क्या बताया है, गुड विशेस के लिए या फिर डिज़ायर्स के लिए आप हमेशा जो है मे का यूज़ करेंगे। तो मे you live long मतलब कि आप दीर्घायु हो।
तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 12, who blank be my friend here. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। मैं आपको जो है मे के यूज़ जो है चार बता चुका हूँ, जिसमें परमिशन लेना या फिर परमिशन देने के सेंस में, और जो है आपको मैंने क्या बताया है इनफॉर्मल रिक्वेस्ट के सेंस में भी मैंने आपको बताया है कि मे का यूज़ करते हैं। जब मोर पॉसिबिलिटी हो तब भी आप जो है मे का यूज़ करेंगे, और गुड विशेस और डिज़ायर के लिए भी जो है आप मे का यूज़ करेंगे। अब मैं पांचवा आपको जो है मे का यूज़ बताने जा रहा हूँ, जिसमें जब भी सेंटेंस में आश्चर्य व्यक्त करने के सेंस में या फिर जानकारी देने के सेंस में यूज़ किया गया हो तो आप उस सेंस में भी आप जो है मे का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सेंटेंस का क्या मतलब निकल रहा है, who may be my friend here, मतलब कि यहाँ मेरा मित्र कौन हो सकता है। जब भी सेंटेंस में आश्चर्य व्यक्त करना हो तो यहाँ पे आश्चर्य व्यक्त हो रहा है, इस वजह से यहाँ पे मे यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। आश्चर्य व्यक्त करने के सेंस में या फिर जानकारी देने के सेंस में आप हमेशा जो है मे का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे इसका क्वेश्चन नंबर 12 का जो है मे यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 13, how old she blank be. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है जानकारी देने के सेंस में बात हुई है। जब भी आश्चर्य व्यक्त करने के सेंस में या फिर जानकारी के सेंस में आपको हमेशा मे का यूज़ करना है, तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। How old she may be, मतलब कि वह कितनी उम्र की हो सकती है, तो यहाँ पे मे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 14, when blank we expect you. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। हम आपसे कब उम्मीद कर सकते हैं, तो यहाँ पे इसका मे करेक्ट हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में आश्चर्य व्यक्त करने के सेंस में या फिर जानकारी के सेंस में आप हमेशा मे यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे जानकारी के सेंस में बात हो रही है, तो यहाँ पे मे इसका करेक्ट हो जाएगा। तो मैंने मे के यूज़ जो है मैंने आपको पांचों बता दिए हैं, जिसमें अनुमति मतलब कि परमिशन देना हो, परमिशन लेना हो, उस सेंस में आप जो है मे का यूज़ करते हैं। जब भी सेंटेंस में आपको इनफॉर्मल रिक्वेस्ट के बारे में बात की गई हो तब भी आप जो है मे का यूज़ करेंगे, और जब सेंटेंस में मोर पॉसिबिलिटी हो तो उस सेंस में भी आप जो है मे का यूज़ करेंगे, और जब सेंटेंस में गुड विशेस या फिर डिजायर्स के बारे में बात हो रही हो तो भी आप जो है मे का यूज़ करेंगे, और जब सेंटेंस में आश्चर्य व्यक्त करना हो या फिर जानकारी देने के सेंस में बात हो रही हो तो आप जो है मे का यूज़ करेंगे। तो मे के यूज़ मैंने आपको जो है पांच बता दिए हैं। अब आगे देख लेते हैं अगले question, question number 15, blank I borrow your golden necklace. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। अभी मैंने आपको बताया था जब भी मोर पॉसिबिलिटी के बारे में बात हो रही हो तो आप उस सेंस में जो है मे का यूज़ करते हैं, और जब सेंटेंस में जो है रिमोट पॉसिबिलिटी हो, मतलब कि लेस पॉसिबिलिटी हो, मतलब कि ना के बराबर पॉसिबिलिटी हो, मतलब कि दूरस्थ संभावना हो, तो उस सेंस में आप जो है माइट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे माइट इसका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है बात क्या कही गई है, क्या मैं आपका सोने का हार उधार ले सकता हूँ। आज की दुनिया में, आज के सेंस में कोई भी जो है अपने सोने का हार उधार नहीं देता है किसी को। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो है ना के बराबर है। एक आध जन कोई भी होगा जो उधार दे सकता है, लेकिन आज के इस दौर में कोई भी उधार नहीं देता है अपने सोने के गहने। तो आप इस चीज़ को याद रखिएगा। क्या मैं आपका सोने का हार उधार ले सकता हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में दूरस्थ संभावना हो, रिमोट पॉसिबिलिटी हो, मतलब कि लेस पॉसिबिलिटी हो, मतलब कि ना के बराबर पॉसिबिलिटी हो, तो उस सेंस में आप जो है माइट का यूज़ करते हैं। और जब मोर पॉसिबिलिटी हो, मतलब कि ज़्यादा संभावना हो, तो उस सेंस में आप जो है मे का यूज़ करते हैं। अगला question, question number 16, blank I talk to the PM. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है इसका माइट करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे भी जो है पॉसिबिलिटी जो है ना के बराबर है कि वो जो है क्या मैं प्रधानमंत्री से बात कर सकता हूँ। आज के इस दौर में कोई नॉर्मल आदमी ऐसे प्रधानमंत्री से बात नहीं कर सकता है, मतलब कि पॉसिबिलिटी जो है ना के बराबर है। जब पॉसिबिलिटी ना के बराबर हो तो उस सेंस में आप जो है माइट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे इसका माइट करेक्ट हो जाएगा। क्या मैं प्रधानमंत्री से बात कर सकता हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number 17, blank I borrow your car. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है ना के बराबर संभावना है, मतलब कि लेस पॉसिबिलिटी है, तो इस सेंस में भी आप जो है माइट का यूज करेंगे। तो यहाँ पे माइट करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 18, he asked if he blank come in. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। यहाँ पे भी जो है माइट का यूज मैं आपको एक बता चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको लेस पॉसिबिलिटी के लिए, मतलब कि ना के बराबर संभावना के लिए आप जो है माइट का यूज़ करेंगे। अब मैं दूसरा आपको बताने जा रहा हूँ, मे का जो पास्ट टेंस होता है ये माइट होता है। मैंने आपको क्या बताया, मे का जो पास्ट टेंस होता है ये माइट होता है, आप सभी को पता होगा। माइट का यूज़ जो है प्रेजेंट टेंस में भी हो सकता है और डायरेक्ट से इनडायरेक्ट नरेशन में जब हम यूज़ करते हैं तो मे को हम जो है माइट में बदला जाता है, ये आप सभी को पता होगा। डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन में मैं आपको बता चुका हूँ कि मे को जो है माइट में बदला जाता है। तो मे का जो पास्ट टेंस है ये माइट है, आप सभी को पता होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 में इनडायरेक्ट सेंटेंस दिया है, तो यहाँ पे जब मे दिया होगा डायरेक्ट में, जब ये इनडायरेक्ट में बदला गया है तो यहाँ पे जो है मे को आप माइट में बदल देंगे। तो इनडायरेक्ट में आप हमेशा जो है माइट का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे माइट करेक्ट हो जाएगा, कभी भी मे नहीं आता है इनडायरेक्ट में, आप हमेशा याद रखिएगा। अगला question, question number 19, he said that it blank rain that day. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। ये भी जो है इनडायरेक्ट दिया है, इनडायरेक्ट में कभी भी मे यूज़ नहीं करते हैं, तो मे का माइट यूज़ करते हैं पास्ट टेंस, तो यहाँ पे माइट करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 20, blank I borrow your sofa set. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है ना के बराबर संभावना है कि कोई अपना जो है, यहाँ पे सेंटेंस का मतलब क्या है, क्या मैं आपके सोफ़ा सेट उधार ले सकता हूँ।
कि आज के इस दौर में कौन सोफ़ा सेट उधार देता है, तो ये संभावना जो है ना के बराबर है कि कोई दे दे। तो यहाँ पे भी जो है आप माइट का यूज़ करेंगे, जब संभावना ना के बराबर हो तो उस सेंस में जो है आप माइट का यूज़ करते हैं, क्योंकि आज के इस दौर में कोई भी किसी भी चीज़ को उधार नहीं देता है। कोई ऐसा जो ईमानदार व्यक्ति होते हैं जो भरोसा कर लेते हैं वो दे देते हैं, लेकिन आज के इस दौर में 2023 और 2024 में कोई भी कोई भी चीज़ उधार नहीं देता है ज़्यादा ज़्यादातर। तो आप लोग भी रियलिटी में भी देखे होंगे कि किसी से आप कोई भी चीज़ आप मांगेंगे तो वो फट से मना कर देता है। तो यहाँ पे जो है पॉसिबिलिटी ना के बराबर है कि कोई उधार दे दे, तो उस सेंस में आप जो है माइट का यूज़ करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का यहाँ पे जो है माइट करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला question, question number twenty one, what blank he do. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो मैं आपको जो है मे का यूज़ बता चुका हूँ, माइट का यूज़ बता चुका हूँ। अब मैं जो है आपको कैन के यूजेस बताऊंगा। तो कैन का यूज़ जो है आश्चर्य मतलब कि एस्टोनिशमेंट, अधीरता, इम्पेशेंस, क्रोध मतलब कि एंगर को दर्शाता है। तो यहाँ पे कैन यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको कैन का यूज़ क्या बताया है, जब भी सेंटेंस में आश्चर्य मतलब कि एस्टोनिशमेंट, अधीरता, इम्पेशेंस, क्रोध, एंगर को जब भी दर्शाए सेंटेंस, तो आप उस सेंटेंस में आप हमेशा जो है कैन का यूज़ करेंगे। सेंटेंस का क्या मतलब हो जाएगा, वह क्या कर सकता है। तो यहाँ पे वो आश्चर्य व्यक्त हो रहा है कि वह क्या कर सकता है, तो यहाँ पे can correct हो जाएगा। अगला question, question number twenty two, what blank she say I wonder. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो स्काई लिखा है इसको आप लोग जो है से कर दीजिए। तो यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है तो मैं आपको जो है पीडीएफ में सुधार दूंगा। What blank she say I wonder मतलब कि मुझे आश्चर्य है कि वह क्या कह सकती है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है आप कैन का यूज़ करेंगे। जब भी सेंटेंस में आश्चर्य, एस्टोनिशमेंट, अधीरता, इम्पेशेंस, क्रोध, एंगर जब भी सेंटेंस में ये दर्शाए तो आप उस सेंस में आप जो है हमेशा कैन का यूज़ करेंगे। और बाकी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में यहाँ पे जो टाइपिंग में एरर है आप लोग स्काई की जगह आप लोग से कर दीजिए, ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे can correct हो जाएगा। अगला question, question number twenty three, where blank he go. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए यहाँ पे जो गॉट लिखा हुआ है आप लोग गो कर दीजिए, थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक है, आप लोग जो है माफ़ कीजिएगा, काफ़ी एरर्स इस पीडीएफ में हुई हैं, तो आप लोग जो है बिल्कुल चिंता मत करिए। जब मैं पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराऊंगा तो आपको जो है मैं आपको सही करके दूंगा। बाकी नेक्स्ट पीडीएफ से, नेक्स्ट वीडियो से जो है आपको ये एरर्स देखने को नहीं मिलेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि एरर्स ना हो, बाकी ये गलती से हुआ है। वेयर ब्लैंक ही गो, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है इसका can correct हो जाएगा। वह कहाँ जा सकता है, ये भी आश्चर्य है, एस्टोनिशमेंट है।
तो यहाँ पे कैन करेक्ट हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में आश्चर्य, एस्टोनिशमेंट, अधीरता, इम्पेशेंस, क्रोध, एंगर दर्शाए, आप उस सेंस में आप हमेशा जो है कैन का यूज करेंगे, तो यहाँ पे कैन करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 24, how blank she resign. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 24 में जो है आश्चर्य व्यक्त हो रहा है, मतलब कि एस्टोनिशमेंट की बात हो रही है, तो वह कैसे इस्तीफा दे सकती है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है आप कैन का यूज़ करेंगे। मैंने आपको बताया है कि कैन का यूज़ कहाँ करते हैं, जब भी सेंटेंस में आश्चर्य, एस्टोनिशमेंट के बारे में बात हो की गई हो, अधीरता के बारे में बात की गई हो, मतलब कि इम्पेशेंस के बारे में बात की गई हो, क्रोध मतलब कि एंगर के बारे में बात की गई हो, तो उस सेंस में आप हमेशा जो है कैन का यूज़ करते हैं। अगला question, question number 25, I blank solve this puzzle. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे दा की जगह दिस कर दीजिए, सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा टाइपिंग में एरर है। I blank solve this puzzle, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पे इसका कैन करेक्ट हो जाएगा। I can solve this puzzle, मैं इस पहेली को सुलझा सकता हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। उसके अंदर जो है ये जो है मेंटल एबिलिटी है कि वो जो है इस पहेली को सुलझा सकता है। जब भी सेंटेंस में मानसिक या फिर ज्ञान के कारण योग्यता, मतलब जो मेंटल एबिलिटी होती है, जब भी किसी के अंदर मेंटल एबिलिटी हो या फिर फिजिकल कैपेसिटी हो, मतलब कि शारीरिक क्षमता के बारे में बात की गई हो या फिर कैपेबिलिटी मतलब कि योग्यता के बारे में बात की गई हो, तो उस सेंस में आप हमेशा जो है कैन का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे इसका कैन करेक्ट हो जाएगा। मैं इस पहेली को सुलझा सकता हूँ, तो यहाँ पे जो है उसकी ये मेंटल एबिलिटी है कि वो इस पहेली को सुलझा सकता है, तो यहाँ पे कैन का यूज़ आप करेक्ट करेंगे, तो यहाँ पे कैन करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 26, blank you lift this suitcase. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। शारीरिक क्षमता मतलब कि फिजिकल कैपेसिटी, कैपेबिलिटी योग्यता, या फिर मेंटल एबिलिटी मतलब कि मानसिक या फिर ज्ञान के कारण योग्यता को व्यक्त करने के लिए आप हमेशा जो है कैन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे इसका कैन करेक्ट हो जाएगा। क्या आप यह सूटकेस उठा सकते हैं? तो यहाँ पे जो है शारीरिक क्षमता के बारे में बात हो रही है, फिजिकल कैपेसिटी के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पे कैन करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 27, he blank read without glasses. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। वह बिना चश्मे के पढ़ सकता है। तो यहाँ पे जो है शारीरिक क्षमता मतलब कि फिजिकल कैपेसिटी या फिर कैपेबिलिटी मतलब कि योग्यता या फिर मेंटल एबिलिटी मतलब कि मानसिक एवं ज्ञान के कारण जो योग्यता है उसके कारण जो है वो बिना चश्मे के पढ़ सकता है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पे इसका कैन करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको बताया है जब शारीरिक क्षमता मतलब कि फिजिकल कैपेसिटी, योग्यता मतलब कि कैपेबिलिटी मेंटल एबिलिटी मतलब कि मानसिक एवं ज्ञान के कारण योग्यता के सेंस में आप हमेशा जो है कैन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he can read without glasses, वह बिना चश्मे के पढ़ सकता है। तो ये उसके अंदर जो है फिजिकल कैपेसिटी है, मतलब कि योग्यता है उसके अंदर, ये मेंटल एबिलिटी है उसके अंदर, तो यहाँ पे कैन करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 28, blank you speak French. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में मेंटल एबिलिटी, योग्यता, कैपेबिलिटी, फिजिकल कैपेसिटी मतलब कि शारीरिक क्षमता के बारे में बात हो तो आपको उस सेंस में हमेशा जो है कैन का यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसका कैन करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question 29, blank you lend me 10 lakh rupees. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में आपको परिस्थिति जन्य योग्यता या फिर दूसरे व्यक्ति की योग्यता मतलब कि कैपेसिटी या फिर कैपेबिलिटी को जानना हो तो उस सेंस में आप जो है कैन का ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे इसका कैन करेक्ट हो जाएगा। क्या आप मुझे 10 लाख रुपए उधार दे सकते हैं? जब दूसरे व्यक्ति की आपको योग्यता मतलब कि कैपेसिटी या फिर कैपेबिलिटी जाननी हो तो उस सेंस में भी आप जो है कैन का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे कैन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, blank you attend the meeting tomorrow. Are की जगह आप लोग अटेंड कर दीजिए, यहाँ पे टाइपिंग में एरर है, आप लोग यहाँ पे सुधार लीजिए। आर की जगह आप अटेंड कर दीजिए, blank you attend the meeting tomorrow. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो जब भी सेंटेंस में जो है परिस्थिति जन्य योग्यता या फिर दूसरे व्यक्ति की योग्यता मतलब कि कैपेसिटी या फिर कैपेबिलिटी आपको जानना हो उस सेंस में आप हमेशा जो है कैन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे इसका कैन करेक्ट हो जाएगा। क्या आप कल बैठक में भाग ले सकते हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है कैन करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 31, question number 31 जो है आप लोगों के लिए होमवर्क है, मतलब कि इसका आंसर आप लोगों को जो है कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन नंबर 31 का, the sky is not cloudy but a change in weather is always possible, it blank rain today. तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो कैसी लगी, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।